नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपको अब से अपडेटेड रहना है, कोई भी वीडियो मिस नहीं करना है। काउंसलिंग से लेके कट ऑफ, यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन, हर एक प्रोसेस यहाँ पे आपको Step by Step समझाया जाएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CUET UG 2023 का जो एडमिट कार्ड है उसका Step by Step Process क्या है, कैसे डाउनलोड करोगे आप। साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगा कि किन बच्चों का एडमिट कार्ड आ गया है, किन बच्चों का एडमिट कार्ड आना बाकी है, सिटी सेंटर कब तक आ जाएगा और किन बच्चों का सिटी सेंटर आ चुका है तो उनका एडमिट कार्ड अभी कब तक आ पाएगा। तो आपको होम पेज पे दिख रहा होगा 25, 26, 27, 28, इतने लोगों तक का आपका जो सिटी सेंटर है वो अनाउंस्ड हो चुका है 16 तारीख, ठीक है। अब हम लोग आपको सबसे स्टार्टिंग पॉइंट पे ले चलते हैं। आप कोई भी search engine search engine open कर लो और वहाँ पे आप CUET डालो। एकदम स्टार्टिंग से मैं समझा रहा हूँ कैसे आपको ऑफिशियल पोर्टल पे जाना है। कुछ लोग कोई भी नहीं समझ में होगा, आता होगा तो मैं आपको एकदम स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। आप ऐसे डालोगे तो कई सारे वेबसाइट नज़र आएंगे, लेकिन आपको बस samarth dot A C dot in पे ही जाना है, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल भी दूंगा। ऐसे क्लिक करें तो ये इस तरीके से आपका एक पूरा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। ये आपका ऑफिशियल डैशबोर्ड है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको हर अपडेट मिल जाएगा। आप साइन इन करना, क्योंकि साइन इन करने पे ही आपका सब कुछ मिलेगा। It means आपका जो एडमिट कार्ड है, जो भी चीज़ें हैं वो सब कुछ आपके ऑफिशियल पोर्टल पे ही आपको मिलेंगी, ठीक है। तो मैंने साइन इन कर दिया। अब मैं साइन इन करने के बाद कैप्चा कोड डालूंगा, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको डालना है अपना एप्लीकेशन नंबर, यहाँ पे डालना है आपको पासवर्ड, जो पासवर्ड आपने एप्लीकेशन नंबर के साथ बनाया था रजिस्ट्रेशन के समय। अब यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है। कैप्चा कोड हर किसी का अलग अलग रहता है, ये नहीं कि जो मैं डाल रहा हूँ वही आप भी डालना। आपके जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है आप वो डालिएगा, ठीक है। और आप लॉगिन कर दोगे। जैसे आप लॉगिन करते हो तो लगभग थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। देखो इस तरीके से आपका डैशबोर्ड ओपन हो गया अब, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे लिखा है कंफर्मेशन पेज प्रिंट कर लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है advance information for allotment of exam centre city. उसी तरीके से यहाँ पे एक और डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा जिसमें लिखा होगा डाउनलोड और एडमिट कार्ड। जैसे कभी इन बच्चे जिनका भी है उनका नहीं आया है, लेकिन इनका एडवांस इन्फॉर्मेशन आया हुआ है, मतलब सिटी सेंटर आ चुका है। तो हम लोग अब इनका सिटी सेंटर चेक करते हैं। जैसे आप ऐसे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपका एक पूरा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा एक पेज है, ध्यान दीजिएगा कि ये पेज एडमिट कार्ड नहीं है, ठीक है। ये बस आपका एडवांस इन्फॉर्मेशन है किसका, सिटी सेंटर के लिए। नीचे यहाँ पे एक नोट करके लिखा हुआ है, मैं नीचे नहीं ले जा रहा हूँ। तो इस पेज पे जो डेटा आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मैं आपको समझाना चाहूँगा। जैसे अब इनका जो डेट है वो 26 तारीख है, इसीलिए इनका एडमिट कार्ड देखो नहीं शो कर रहा है, क्योंकि आपका जो एडमिट कार्ड है वो बिफोर 3 डेज ऑफ एग्जाम डेट, यानी 26 को अगर इनका डेट है तो इनका एडमिट कार्ड 23 को आएगा या 24 को आएगा, ठीक है। मतलब 2 से 3 दिन पहले आएगा।
अब यहाँ पे एक और डाउट है कि क्या इन बच्चे ने एक ही एग्जाम देने के लिए फॉर्म डाला है? ऐसा भी नहीं है। हो सकता है कि इनका बाकी का जो पेपर है वो 28 को, 29 को ऐसे लगे, तो उनका उसी तरीके से एडमिट कार्ड अपडेट होता जाएगा। इट मीन्स कि आपको एवरी इवनिंग अपना एडमिट कार्ड अपडेट करना है सोने से पहले। जैसे मैं कल इनका चेक किया था तो नहीं आया था, तो आज आ गया है। तो वही मैं कह रहा हूँ, you have to update about your portal, about your form, about your admit card. So please Pathshala के हर एक वीडियोस देखते रहो, क्योंकि अभी देखो कमिंग टाइम में बताया मैं कौन कौन से वीडियो लाने वाला हूँ आपके लिए। मैं कट ऑफ, इट मीन्स कि एग्जाम देने से पहले कितने क्वेश्चन का एक माइंड सेट करके जाओगे, भाई जरूरी पता होना चाहिए ना कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। तो ये सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। और भी बहुत सारे अपडेट्स हैं, लाइक बहुत बच्चों का एक ये आ रहा था कि क्या प्रोसेस होगा, वो प्रोसेस जानना चाह रहे हैं बच्चे की पे, पेपर देने के बाद जो पूरा एडमिशन प्रोसेस है वो क्या होगा। तो हम सब कुछ आपको बताएंगे। इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। मुस्कुराते रहें, बहुत सारी शुभकामनाएं।